Hello friends, my name is Khushi और मैं आज आपको पढ़ाने जा रही हूँ कैलेंडर। कैलेंडर में देखते हैं साधारण वर्ष होते हैं और क्या होते हैं, लीप वर्ष होते हैं। मैंने पहले ही से लिख रखा है ताकि टाइम वेस्ट। साधारण वर्ष में क्या होते हैं, हमारे 28 दिन होते हैं और जबकि और टोटल डे कितने होते हैं, 365 डेज होते हैं। और लीप वर्ष में क्या होते हैं, 29 डे होते हैं, तभी तो हमारा एक दिन क्या होता है, प्लस वन बढ़ जाता है। और शताब्दी वर्ष क्या होता है, जिसमें 400 से डिवाइड हो जाए वो क्या कहलाता है, शताब्दी वर्ष कहलाता है। और लीप वर्ष क्या होता है, जिसमें 4 से डिवाइड हो जाए। अब 4 से डिवाइड करेंगे तो हमारा ये क्या हो जाएगा, ये हमारा लीप वर्ष हो जाएगा। 400 से तो डिवाइड हो नहीं रहा है। अब क्या देखते हैं, समान वर्ष में क्या होता है, एक दिन शेष बचता है, और जबकि लीप वर्ष में क्या होते हैं, हमारे 2 दिन शेष बचते हैं। ये क्या है, ये आपको छोटी सी ट्रिक याद करनी है। ये क्या करनी है, ये ट्रिक जनवरी से लेके दिसंबर तक जितने भी अतिरिक्त दिन बचते हैं ना, उनकी ये ट्रिक है। क्या करेंगे, 144 किसका स्क्वायर होता है, 12 का स्क्वायर होता है, और 25 किसका होता है, 5 का, और 0 है इधर पे। 36 किसका हो जाएगा, 6 का, और 12 में क्या कर देंगे, 12 के स्क्वायर में 144 में प्लस 2 ऐड कर देंगे। सिंपल सी ट्रिक है, बस 2-3 बार याद करोगे ना तो आपके क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होंगे और टाइम टेकन भी नहीं है बिल्कुल भी। ऐसे फाइंड करो कि कितने दिन है कितने दिन नहीं है। अब क्या है, लीप ईयर्स आएगा तो हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ इसमें एक माइनस कर देंगे, इसमें एक माइनस कर देंगे, तो ये 0 और 3 आ जाएगा। बाकी चीज़ें हम लोग क्या कर देंगे, एज it is उतार देंगे, कुछ नहीं करना है। अब ये देखिए, अब ये शताब्दी परिवर्तन, देखो क्वेश्चन में समझाऊंगी तो डेफिनेटली समझ में आएगा, पहली बार जो कोई देख रहा होगा तो उसे तो नहीं आएगा, बट थोड़ा बहुत भी जानते हो आप लोग तो डेफिनेटली समझ में आएगा। 1900 में क्या हो जाएगा, कोई भी अतिरिक्त डे नहीं बचेंगे। 1800 में कितने बचेंगे, प्लस 2 अतिरिक्त डे बचेंगे। 1700 में प्लस 4 और 1600 में प्लस 6, और ऐसे ही इसमें बढ़ा देंगे तो ये 6, 2100 होगा तो माइनस 2 कर देंगे, 2200 होगा तो माइनस 2, कितने हो जाएंगे, ऐसे हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, आज मंगलवार है तो 62 दिन बाद कौन सा दिन होगा। देखिए सिंपल से स्टार्ट करते हैं, फिर जाएंगे टफ की ओर। हम्म, आज अगर मंगलवार है तो देखो एक हफ्ते बाद भी तो फिर से मंगलवार आएगा, तो हम लोग क्या देखें, 7 के पहाड़े में इसके आसपास की वैल्यू कब आ रही है। 7 नम्मा क्या होता है, 7 नम्मा 63 होता है कि नहीं होता है, तो 63वां दिन हमारा भी क्या होगा, मंगलवार होगा। ये कैसे निकालेंगे, जब फर्स्ट डे हमारा अगर मंगलवार है तो हमारा सातवां दिन भी क्या होगा, मंगलवार होगा उसके बाद का। तो ऐसे ही इसमें क्या करेंगे, 63, तो 63वां दिन क्या होगा, हमारा मंगलवार होगा। लेकिन ये पूछ रहा है 62वें दिन कौन सा होगा, तो भाई हम इसमें एक माइनस कर देंगे। मंगलवार के पहले क्या आता है, सोमवार आता है, तो हमारा कौन सा होगा, सोमवार होगा। This is answer.
अब ये क्या आ जाएगा, यदि किसी व्यक्ति का जन्मदिन 29 फरवरी 1986 को था तो वह अपना अगला जन्मदिन कब मनाएगा। अब देखते हैं, इसका जन्मदिन क्या था, 1986 को था, सॉरी 1896 को था। क्या बोल रही हूँ मैं, 1896 को था, तो 29 फरवरी है तो यानी लीप ईयर है, तो फिर से इसका 4 साल बाद जन्मदिन पड़ेगा, तो ये क्या हो जाएगा, 1900 हो जाएगा। 1900 हो जाएगा तो 1900 में हम क्या करेंगे, 400 का डिवाइड करेंगे तो ये 400 नहीं जा रहा, तो ये हमारा क्या है, लीप ईयर, लीप ईयर नहीं है। तो इसमें क्या करेंगे, इसका इस साल जन्मदिन नहीं पड़ेगा तो क्या आएगा, अगले 4 साल और जोड़ देंगे, इसका पड़ेगा जन्मदिन 1904 में पड़ेगा। ये थोड़ा ध्यान से ये ट्रिक याद करनी है क्योंकि ऐसे आप क्वेश्चन गलत कर देंगे। बस ठीक है, ये हमारा क्या आ जाएगा, 1904। नेक्स्ट हमारा कह रहा है कि किसी वर्ष 1 जनवरी सन 2018 को सोमवार था तो 31 दिसंबर सन 2018 को क्या होगा। 1 जनवरी, मैंने क्या बताया था, अगर ये लीप ईयर है तो उसमें क्या होगा, प्लस 2 दिन बढ़ जाएंगे। अगर लीप ईयर नहीं है तो क्या होगा, प्लस 1 डे बढ़ेगा। लेकिन कब बढ़ेगा, जब ये पूरा पूरा एक साल होता, 1 जनवरी सन 2019। लेकिन जो फर्स्ट डे होता है साधारण वर्ष का और जो लास्ट डे होता है साधारण वर्ष का, उसमें कोई चेंज नहीं होता है। जो जिस दिन अगर इधर पे सोमवार है तो इधर भी क्या होगा, हमारा सोमवार ही होगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, सोमवार आ जाएगा। अब भी समझ में नहीं आया, जैसे कि ये हमारा क्या है, ये आप देखो, ये हमारे 4 से डिवाइड हो रहा नहीं हो रहा ना, ये 5 नहीं हो रहा, तो ये क्या है, हमारा साधारण वर्ष है। तो मैंने क्या बताया था, जो साधारण वर्ष का फर्स्ट डे होता है और ये क्या है, लास्ट डे है। देखो ईयर तो दोनों के सेम है, तो क्या है ये अगर फर्स्ट डे अगर सोमवार है तो लास्ट डे भी हमारा क्या होगा, लास्ट डे भी हमारा सोमवार होगा। यही हमारा आंसर है। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखते हैं। किसी वर्ष की 1 जनवरी सन 2016 को सोमवार है। अब देखो ये हमारा क्या है, ये हमारा लीप ईयर है, लेकिन ये क्या पूछ रहा है, 31 दिसंबर। अगर जब लीप ईयर होता है तो लीप ईयर का जो फर्स्ट डे है और लीप ईयर का जो लास्ट डे है, तो इसमें हमारा क्या हो जाता है, इसमें प्लस 1 डे हो जाता है। 2 डे क्यों नहीं होता, अगर ये कहता 1 जनवरी सन 2017, तभी तो हमारा पूरा एक साल हुआ, पूरे एक साल में हमारे प्लस 2 दिन बढ़ते हैं। लेकिन अगर फर्स्ट डे और ये लास्ट डे हो तो क्या होता है, लीप ईयर में सिर्फ प्लस 1 दिन बढ़ता है। तो अगर ये सोमवार है तो अब क्या होगा, अब होगा हमारा मंगलवार।
नेक्स्ट क्या कह रहा है, एक जनवरी सन 2007 को शुक्रवार था। चलिए तो 31 दिसंबर सन 2009 को क्या होगा? इसमें क्या करते हैं, एक जनवरी, अगर एक जनवरी सन 2007 को हमारा क्या था, शुक्रवार था। चलिए ये मैंने सारी चीज़ें लिख ली हैं। ये कह रहा है एक जनवरी सन 2007 को अगर शुक्रवार था तो ये शुक्रवार है, तो क्या होगा, इकतीस जन इकतीस दिसंबर सन 2007 को सेम ही डे होगा, क्योंकि ये क्या है, नॉर्मल ईयर है। तो नॉर्मल ईयर में क्या होता है, जो फर्स्ट डे और लास्ट डे क्या होता है, सेम होता है। तो क्या हो जाएगा, शुक्रवार हो जाएगा। अब ये कह रहा है एक जनवरी सन 2008 को क्या होगा, एक जनवरी सन 2000, तो ये देखिए इधर पे तो फैब आएगी ना, इधर लीप ईयर तो आया नहीं है, तो हमारा क्या हो जाएगा, पूरा पूरा एक साल बढ़ा तो हमारा क्या बढ़ जाएगा, पूरा पूरा वन डे बढ़ जाएगा। लेकिन इसमें क्या हो जाएगा, तो हमारा क्या आ जाएगा, शनिवार आ जाएगा। अब ये क्या कह रहा है, अब ये हमारी आ गई है लीप ईयर, लीप ईयर आ गया तो लीप ईयर का फर्स्ट डे और लास्ट डे में क्या होता है, सिर्फ प्लस वन का इंक्रीमेंट होता है। तो क्या आ जाएगा, ये रविवार आ जाएगा। लेकिन अगर पूरा एक साल देखें, एक जनवरी और एक जनवरी सन 2009 पूरा एक साल है, तो क्या हो जाएगा, दो बढ़ जाएंगे, लेकिन दो इधर से बढ़ेंगे ना कि इधर से। या फिर आप प्लस वन इसमें कर दीजिए या फिर इधर प्लस टू कर दिए। तो शनिवार के बाद क्या है, रविवार, और ये क्या हो जाएगा, हमारा सोमवार हो जाएगा। और ये भी हमारा क्या है, साधारण वर्ष है, तो साधारण वर्ष का फर्स्ट डे और लास्ट डे क्या होता है, सेम होता है। तो हमारा क्या हो जाएगा, ये सोमवार हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा कह रहा है कि 12 जनवरी सन 2015 को रविवार था, तो 12 जनवरी सन 2016 को क्या होगा। तो ये देखिए, ये हमारा क्या है, नॉर्मल ईयर है, लीप ईयर तो है नहीं है, सेम डेट है, तो क्या होगा, प्लस एक दिन बढ़ जाएगा। मैंने क्या बताया था, पूरा एक साल बढ़ रहा है तो क्या बढ़ेगा, एक दिन बढ़ा। अगर यही वो कहता है इकतीस दिसंबर सन 2015, तो क्या रहता हमारा फर्स्ट डे और लास्ट डे सेम ही रहता, रविवार ही रहता। बट पूरा पूरा एक साल बढ़ रहा है तो पूरा पूरा प्लस वन का इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, इधर हमारा सोमवार हो जाएगा। चलिए अब ये क्या कह रहा है, 12 जनवरी सन 2016 को सोमवार है, तो 12 जनवरी सन 2017 को क्या है। अब देखो ये हमारा लीप ईयर है, लीप ईयर है, लीप ईयर में मैंने क्या कहा था, पूरा पूरा अगर एक साल बढ़े, ये देखो डेट सेम है, पूरा पूरा एक साल बढ़ रहा कि नहीं बढ़ रहा, तो क्या हो जाएंगे, प्लस टू का इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, मंगल बुध, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बुधवार हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब ये थोड़ा पढ़ने वाला है, जो मैंने फॉर्मूले बताए थे इसमें सारे यूज़ होंगे। क्या कह रहे हैं, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत, मतलब कौन सा दिन होगा, उस दिन आज़ाद हुआ। हम्म तो पंद्रह डेट एज इट इज़ लिख लेंगे इसको। अगस्त, मैंने ये चीज़ बताई थी, अगर नॉर्मल ईयर हो तो ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं। क्या हो जाएगा, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, पाँच का स्क्वायर और छः का स्क्वायर, और ये क्या हो जाएगा, बारह के स्क्वायर में प्लस दो हो जाएंगे। अब देखो अगस्त, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, क्या आ जाएगा, अगस्त का हमारा तीन इधर रख जाएगा। इसलिए जब याद हो जाते ना ये तो आप डायरेक्ट भी रख सकते हो। उन्नीस सौ हमारा क्या है, उन्नीस सौ में हमारे नो चेंज है, अभी दिखाया था उन्नीस सौ में, ये देखिए उन्नीस सौ में क्या है, नो चेंज है, तो क्या आ जाएगा इधर पे हमारा आ जाएगा जीरो। अब हम लोग क्या रखेंगे, सैंतालीस। अब सैंतालीस में देखते हैं कितने लीप ईयर है, तो चार का डिवाइड करेंगे, चार एकम चार और चार एकम चार, और क्या बचेगा, तीन बचेगा। शेषफल नहीं लेते हैं हम लोग, क्या लेंगे, भागफल लेंगे। देखो भाई समझ में आया कि नहीं आया, चार एकम चार सात और ये चार एकम चार, तो हम लोग ये नहीं लेंगे, सिर्फ क्या लेंगे, ये लेंगे और सैंतालीस एज इट इज़ उतार देंगे। ये हमारे कितनी है, ग्यारह लीप ईयर है, और बटे में क्या आ जाएगा, सात आ जाएगा। अब इसका टोटल करके देखते हैं, तो टोटल हमारा ये आ रहा है छिहत्तर, आप लोग करके देखना आपका भी आएगा। और इससे डिवाइड करते हैं, फिर जो इसका शेषफल आता है वही हमारा डे होता है। अगर शेषफल अगर छः से बड़ा आता है तो फिर सात का डिवाइड हो जाएगा फिर से। हम्म तो छः आया तो हम लोग डे क्या मानेंगे, शनिवार से हम लोग जीरो डे मानेंगे, रविवार एक हो जाएगा, सोमवार दो हो जाएगा, मंगल तीन, बुध चार, बृहस्पति पाँच और शुक्रवार छः। तो हमारा क्या हो जाएगा, ये दिन हो जाएगा हमारा शुक्रवार। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पाँच जून उन्नीस सौ साठ को कौन सा दिन था, ये देखते हैं। पाँच जून अभी हाल मैंने बताया, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून। जून क्या हो जाएगा हमारा, पाँच हो जाएगा। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, हाँ ठीक है। और ये क्या आ जाएगा, उन्नीस सौ में क्या है, उन्नीस सौ में हमारा नो चेंज है, तो कोई भी हमारा अतिरिक्त डे नहीं है, तो जीरो हो जाएगा। साठ को एज इट इज़ उतार देंगे। अब साठ में देखते हैं कितने लीप ईयर हैं, तो साठ में चार का भाग देंगे तो एक बार जाएगा और ये बीस हो जाएगा, तो कितना पंद्रह बार चला जाएगा टोटल। अब ये हम सात से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो हमारा कितना आ जाएगा, हमारा आ जाएगा एट्टी फाइव डिवाइड बाई सेवन, तो हमारा आ जाएगा एक शेषफल बचेगा। देखो सात एकम सात, और सात दूनी चौदह, पंद्रह आएगा तो क्या बचेगा, एक शेषफल आएगा। तो एक हमारा कब है, एक हमारा है रविवार। ये देखिए तो क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारा रविवार का दिन होगा। पाँच जून उन्नीस सौ साठ को क्या होगा, रविवार का दिन होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है, सत्ताईस। देखो आप मेरे साथ सॉल्व करते जाओ, आपको डेफिनेटली आएगा। सत्ताईस जनवरी, आप एक मिनट के लिए पॉज करो और इसको सॉल्व करो। सत्ताईस जनवरी, जनवरी हमारा क्या है, फॉर्मूले में रखो, जनवरी एक ही आ गया। दो हज़ार, दो हज़ार मैंने बताया इसमें छः अतिरिक्त डे है, ये आपको याद करनी पड़ेगी, ये ट्रिक है, इससे बहुत जल्दी आसान से सॉल्व हो जाएगा। अठारह को एज इट इज़ रख देंगे। अब ये देखते हैं अठारह में कितने लीप ईयर है, तो चार का डिवाइड करेंगे तो चार चौको सोलह होता है, तो ये चार ही बार जाएगा। और बटे कितने करेंगे, ये कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, हमारा आ जाएगा, इधर ही पे लिख देते हैं फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। फिफ्टी सिक्स आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, सतुअट छप्पन, सतुअट छप्पन। ये अगर पूरा पूरा डिवाइड आया तो हमारा शेषफल क्या आया, शेषफल आया हमारा जीरो। तो जीरो किस दिन होता है, शनिवार को होता है। तो हमारा क्या आ जाएगा, उस दिन हमारा हो जाएगा शनिवार। सन दो हज़ार अठारह को, सत्ताईस जनवरी सन दो हज़ार अठारह को शनिवार हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा कह रहा है कि दस मई अठारह सौ सत्तावन को कौन सा दिन होगा। तो भाई दस मई ले लिया मैंने। अब मई देखते हैं इधर पे, ये देखिए मई क्या है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई। अरे सॉरी मैंने लिखा ही नहीं है, ये वही फॉर्मूला ले लेंगे, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई। मई हमारा क्या है, दूसरा दिन है, तो दो लिख लिया। अब इधर देखते हैं अठारह सौ, अठारह सौ में कितने हमारे अतिरिक्त डे हो रहा है, दो हो रहा है, तो क्या लिख देंगे, दो लिख देंगे। अब ये देखिए संतावन, संतावन को एज इट इज़ लिख देंगे। अब संतावन में ये भी तो देखो कितने लीप ईयर हैं, तो चार एकम चार, एक हासिल तो क्या हो जाएगा, चार चौको सोलह और ये सात, तो डिवाइड कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, हमारा आ जाएगा एट्टी फाइव, एट्टी फाइव आएगा। तो एक सेकेंड, हम्म एट्टी फाइव आया तो हमारा क्या बचा, हमारा बचा एक शेषफल, एक शेषफल बचा। तो एक को कौन सा डे होता है, एक को हमारा होता है रविवार।
तो हमारा कौन सा हो जाएगा? दस मई अठारह सौ सत्तावन को हमारा हो जाएगा रविवार। चलिए ये थोड़ा टफ है, इसको निकालते हैं। अगर इसको आपने कर लिया खुद से तो फिर समझ जाइए आपको आ गया। चौदह मई उन्नीस सौ पचासी को रविवार है। अब ये देखते हैं, सबसे पहले ये चेक करते हैं कि इस दिन रविवार है कि नहीं है, पहले तो ये फाइंड करते हैं। मई, मई में अभी निकाला था, दो आया था, तो क्या लिख देंगे? दो। उन्नीस सौ में क्या है, कोई चेंजमेंट नहीं है, ये देखिए कोई चेंजमेंट नहीं है, तो क्या आ जाएगा? जीरो। अब पचासी एज इट इज़ रख देंगे। अब क्या है, चार का भाग देंगे, चार दूनी आठ और चार एकम चार, इक्कीस आ जाएगा। अब क्या करेंगे, सात का डिवाइड कर देंगे, तो हमारा ये हो जाएगा एक सौ बाईस डिवाइड बाई सेवन। तो हमारे कितने बच रहे हैं, हमारे तीन शेष बच रहे हैं। तो तीन को कौन सा दिन होता है, तीन को हमारा होता है मंगलवार। तो देखो भाई रविवार तो है नहीं है, इस दिन मंगलवार है। चलिए पंद्रह अगस्त का निकालते हैं। इसमें कह रहा है पंद्रह अगस्त, ये मैं शायद ढंग से लिखा नहीं है, ये सन दो हज़ार बीस है। सन दो हज़ार बीस को कौन सा दिन है, तो पंद्रह अगस्त एज इट इज़ लिख लेते हैं। जनवरी फरवरी अगस्त का कौन सा होता है, तीसरा महीना होता है। अब ये देखते हैं दो हज़ार को मैंने बताया था, उन्नीस सौ के बाद क्या होता है, छः का इंक्रीमेंट, छः के अतिरिक्त दिन, तो क्या हो जाएगा ये, और बीस से बीस लिख देंगे। और बीस में देखते हैं कितने लीप ईयर है, चार का डिवाइड कर देंगे, चार पंचे, तो ये कितना आ जाएगा हमारा, पाँच आ जाएगा, पाँच लीप ईयर है। और सात से डिवाइड कर देंगे तो हमारा टोटल आ जाएगा ये कितना आ जाएगा, छः प्लस फोर्टी थ्री सेवन, तो हमारा कितना आ जाएगा, जीरो शेषफल आ जाएगा। जब हमारा ये जीरो शेषफल आएगा तो जीरो वाले दिन कौन सा होता है, जीरो हमने लिया था शनिवार को माना था, तो क्या हो जाएगा जीरो अगर हमारा शनिवार है तो इसमें देखो रविवार कितना था, रविवार है तो रविवार के बाद क्या आया, रविवार के बाद आया सोमवार और मंगलवार, सोमवार मंगल आया, दो का इंक्रीमेंट मतलब इन्होंने माइनस तीन किए, देखो मंगल के पहले सोम और फिर रवि, माइनस दो का इंक्रीमेंट किया तो माइनस दो हम लोग इसमें भी करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, हमारा माइनस दो करेंगे तो क्या आ जाएगा, बृहस्पतिवार शनिवार में दो माइनस करेंगे तो शनिवार में जब अगर हमने दो माइनस किए तो हमारा आ जाएगा शुक्रवार आ जाएगा। आने को तो वैसे हाँ शुक्रवार क्यों आएगा, इस दिन तो गुरुवार आएगा ना शनिवार को। सॉरी मैं गलत करा रही हूँ। माइनस दो करेंगे शनिवार में तो क्या आ जाएगा, एक शुक्र, फिर उसके बाद क्या आ जाएगा, गुरुवार आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, गुरुवार आ जाएगा, क्योंकि इसमें हमने माइनस दो किया। देखो क्या आएगा, सोम फिर मंगल आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, रविवार के बाद सोम फिर मंगल, और इसमें भी फिर ऐसे ही आ जाएगा। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, गुरुवार आंसर आ जाएगा। चलिए आज की वीडियो आज ख़त्म होती है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।